हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अध्याय पंद्रह, आनुवंशिकी जनकों से संतानों तक, heredity from parents to offsprings का लेक्चर टेन, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है जनकों से संतान, कारक से जीन तक, parent to offsprings, factor to genes. Okay, तो चलिए इस टॉपिक में आगे बढ़ते हैं। आनुवंशिकी के क्षेत्र में प्रथम महत्वपूर्ण योगदान मेंडल ने ही दिया और इसलिए उन्हें आनुवंशिकी का जन्मदाता कहा गया है। ओके, तो जो आनुवंशिकी के क्षेत्र में क्या है सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसने दिया, मेंडल के बारे, मेंडल ने दिया। इसके बारे में हम लोगों ने जाना था कि मेंडल ने आनुवंशिकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया, इस वजह से जो आनुवंशिकी का जन्मदाता है वह मेंडल को कहा जाता है। तो इसमें आप लोग याद रखिएगा कि आनुवंशिकी का जन्मदाता किसे कहा जाता है, तो मेंडल को आनुवंशिकी का, का जन्मदाता कहा जाता है। तो क्यों कहा जाता है, तो इसमें आप इसका रीज़न याद रखिएगा कि आनुवंशिकी के क्षेत्र में मेंडल का महत्वपूर्ण योगदान रहा, जिस वजह से आनुवंशिकी का पिता या आनुवंशिकी का जन्मदाता मेंडल को कहा जाता है। मेंडल ने परिकल्पना की कि प्रत्येक लक्षण एक जोड़ी कारक के द्वारा प्रकट होता है। ओके, तो मेंडल ने यह परिकल्पना किया था कि जो प्रत्येक लक्षण की एक जोड़ी कारक से ही द्वारा प्रकट होता है। इसके लगभग साठ साल बाद 1920 में टिड्डे के गुणसूत्रों पर प्रयोग कर रहे सटन सटन ने बताया कि मेंडलीय कारक गुणसूत्रों पर मौजूद होते हैं और किसी एक जनक की एक जोड़ी गुणसूत्र में से एक गुणसूत्र संतान को मिलता। ओके, तो इसके लगभग साठ साल बाद उन्नीस सौ बीस में क्या है, टिड्डे के गुणसूत्र पर प्रयोग कर रहे एक वैज्ञानिक सटन। ओके, तो जो सटन नाम के वैज्ञानिक हैं, उन्होंने बताया कि जो मेंडलीय कारक गुण होता है वह जो मेंडलीय कारक गुणसूत्र पर जो मौजूद होते हैं और किसी एक जनक की एक जोड़ी गुणसूत्र में इसे एक गुणसूत्र ही संतान को मिलता है। अर्थात जैसे कि कोई जनक है, अर्थात कोई जो पिता है उसके जो गुणसूत्र होता है तो उसमें तो जो एक जोड़ी गुणसूत्र में कितना होता है, दो होता है, अर्थात उसमें कोई केवल एक ही गुणसूत्र संतान को मिलता है। ओके, मेंडल को बैगनी और सफ़ेद फूल के बीच की कोई व्यवस्था नजर नहीं आई, आई मीन अवस्था नजर नहीं आई, क्योंकि बैगनी और सफ़ेद रंग के कारक अलग अलग गुणसूत्र पर पाए गए। ओके, तो इस प्रकार से जो मेंडल है उसको क्या है, बैगनी और सफ़ेद फूल के बीच की कोई भी अवस्था क्या है नजर नहीं आई, क्योंकि बैगनी और सफ़ेद रंग के जो कारक होता है उसके जो गुणसूत्र वह अलग अलग पाए गए, अतः मिला जुला स्वरूप बनने की संभावना कम से कम होता है। इस प्रकार से जो मिला जुला बनने की जो संभावना होता है वह बहुत ही कम होता है। इस प्रकार से जो मेंडल ने जो ऑब्जर्व किया था बैगनी और सफ़ेद रंग के जो फूल, तो उन्होंने कोई भी ऐसा अवस्था नहीं पाया कि जो दोनों का मिला जुला हो, अर्थात उसने लोगों ने आई मीन उसने क्या बैगनी और सफ़ेद पाया, किंतु इसका जो मिला जुला वह नहीं पाया।
मेंडल के कारक को आगे चलकर जीन कहा गया। ओके, तो जो मेंडल के जो कारक है उसी को ही आगे चलकर जीन कहा गया। तो अब यह स्वीकार कर लिया गया कि जीन ही वंशागति के लिए उत्तरदायी इकाई है। तो इस प्रकार से यह स्वीकार किया गया कि जो जीन होता है वही वंशागति के लिए उत्तरदायी इकाई होता है। बाद में हमें यह भी पता चला कि एक जीन से बैंगनी रंग निर्धारित होता है। ओके, तो बाद में हमको यह पता चला कि एक जीन से क्या है, बैंगनी रंग निर्धारित होता है। ओके, पर जीन क्या है? ओके, तो चलिए जीन के बारे में जानते हैं कि जीन क्या होता है। ओके, तो चलिए इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। शोध आगे बढ़ा और आनुवंशिक पदार्थ डीएनए की खोज हुई और उस पर उन हिस्सों की खोज होने लगी जहां से लक्षणों का निर्धारण होता है। ओके, तो जैसे जैसे शोध आगे बढ़ता गया तो आनुवंशिकी पदार्थ जैसे कि डीएनए की खोज हुई तो उन हिस्सों का पता लगा जहां से लक्षणों का निर्धारण होता है। ओके, तो चलिए डीएनए के बारे में समझते हैं कि डीएनए क्या होता है। ओके, तो आप लोग याद रखिएगा कि डीएनए के संबंध में जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्रों में पाए जाने वाले तंतुओं अणु को ही डीएनए कहा जाता है। डीएनए किसे कहा जाता है? तो जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्रों में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को ही डीएनए कहा जाता है। तो डीएनए का जो पूरा नाम होता है वह डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। ओके, तो इसको याद रखिएगा। डी आई मीन जो डीएनए का जो पूरा नाम होता है क्या होता है? Deoxy deoxy ribonucleic acid. Okay, इसका नाम होता है यह डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए का नाम होता है। जैसे कि इसके नाम से याद रखते हैं, डी से D E D O X Y oxy, और बाद आई मीन उसके पश्चात R I B O ribo and N U C L E I C nucleic, अर्थात डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक, और उसके पश्चात A C I D acid, अर्थात डीएनए का जो पूरा नाम होता है वह डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। ओके, तो इसको स्पेलिंग को याद रखिएगा, D E O X Y R I B O N U C L E I C D D oxyribonucleic और A C I D acid. Okay, तो इसको आप लोग याद रखिएगा, जो इसका हिंदी नाम होता है वो भी क्या होता है, सेम ही होता है, उसको बोलता है डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। ओके, क्या होता है? डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो यहाँ पर मैं आ, लिख दे रहता हूँ, तो ये होता है डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक अम्ल। ओके, डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। ओके, और जो I mean जो डीएनए होता है वह डीएनए अणु की जो संरचना होता है वह घुमावदार श्रेणी की तरह होता है। ओके, तो I hope आप लोगों को डीएनए के बारे में समझ आएगा कि, कि जो डीएनए होता है इसका जो पूरा नाम होता है वह डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड या डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल होता है, जो जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्र में पाए जाने वाले तंतुनुमा एक संरचना होता है। ओके, अर्थात जो डीएनए होता है वह अणु की संरचना घुमावदार श्रेणी की तरह ही होता है। जिन डीएनए के उस हिस्से को माना गया जिससे प्रोटीन बनने की सूचना मिलती है। ओके, तो डीएनए किसको माना गया, हमें जो जीन है उसको किसको माना गया, तो जो डीएनए के उस हिस्से को माना गया जिससे प्रोटीन बनने की सूचना मिलता है।
किसी जीन समूह में एक भी जीन में फेरबदल से नए जीन समूह बनता है। तो यदि इस जीन में क्या होता है, यदि कोई भी समूह में यदि कोई डिफरेंस हो गया या फिर कोई विभिन्नता हो गया तो उसके अगले होने से अर्थात फेरबदल होने से जो जीन है वह उसके नए समूह बनता है। ऐसे जीन समूह वाले संतान नए जीन समूह की होती है। तो इस प्रकार से नए जीन समूह बनता है तो इस वजह से क्या है, जो जीन समूह वाले जो नए संतान है वह संतान नए जीन समूह की होती है। ओके, तो इस प्रकार से यदि जीन समूह में क्या होता है, फेरबदल या यदि बदलाव होता है तो ऐसे जीन समूह वाले संतान नए जीन समूह का होता है, चाहे वो हमारे शरीर में ही कोई नई जीन वाली कोशिकाओं का समूह क्यों ना हो। ओके, तो इस प्रकार से चाहे वह हमारे शरीर में एक नई आई मीन नए जीन वाली कोशिकाओं के समूह क्यों ना हो। नए जीन समूह से नई प्रजाति निर्मित होती है। ओके, तो जो नए जीन समूह से क्या होता है, नई प्रजाति का निर्माण होता है या फिर निर्मित होता है। और इसके आधार पर प्रजातियों की परिभाषा आनुवंशिक प्रजातियों की अवधारणा जेनेटिक स्पेसिस कॉन्सेप्ट के अंतर्गत दिया जाता है, अर्थात दी जाती है। ओके, इस प्रकार से आप लोग याद रखिएगा कि जो नए जीन समूह से नई प्रजाति क्या होता है, निर्मित होता है, और इसके आधार पर प्रजातियों की परिभाषा आनुवंशिक प्रजातियों की अवधारणा या जेनेटिक स्पेसिस कॉन्सेप्ट के अंतर्गत दिया जाता है। ओके, मनुष्य गुणसूत्रों पर पाए जाने वाले जीन का पूरा लेखा जोखा तैयार हो चुका है। ओके, तो क्या होता है अभी के समय में क्या होता है, जो मनुष्य के गुणसूत्र पर जो मनुष्य में जो पाए जाने वाले हैं वो गुणसूत्र होते हैं, उस पर जीन का पूरा लेखा जोखा तैयार हो चुका है। इसका कई प्रकार से लाभ मिल रहा है, जैसे आनुवंशिक रोगों की पहचान व इसकी इलाज में। अर्थात इस प्रकार से क्या है, इसके बहुत सारे लाभ मिल रहे हैं, जैसे कि आनुवंशिक लोगों, आई मीन आनुवंशिक रोगों की पहचान और उसके इलाज में। तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। आई होप आप लोगों को आज का टॉपिक जनकों से सन्तान, कारक से जीन तक, parents to offsprings and factors to genes के बारे में समझ आया होगा। तो चलिए जानते हैं कि आज हम लोगों ने क्या क्या सीखा। ओके, तो आज हम लोगों ने जीन एवं डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल के बारे में जाना। तो जीन क्या होता है, तो जीन के संबंध में आप लोग याद रखिएगा कि जीन आनुवंशिकता की सबसे छोटी इकाई है एवं जीन के द्वारा ही माता पिता के लक्षण संतानों तक पहुंचता है। ओके, इसके साथ ही हम लोगों ने डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड या डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल के बारे में जाना। तो डीएनए का जो पूरा नाम होता है वह डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, जिसको हिंदी में डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल बोला जाता है। तो हम लोगों ने डीएनए के बारे में जाना कि जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्र में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को ही डीएनए कहा जाता है। ओके, इसके साथ ही हम लोगों ने जाना कि डीएनए अणु की संरचना घुमावदार श्रेणी की तरह होता है। तो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।